इसी के अंदर आपको एक जो प्रिंटर का आइकन मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। अगर आपके पास कुछ इस तरीके से फोटो है और आप जो है इसे प्रिंट करना चाहते हो तो कैसे प्रिंट करोगे। इसी तरीके से दोस्तों अगर आपके पास जो है Excel की फाइल है, अगर आप Excel में काम कर रहे हैं और इस फाइल को प्रिंट करना चाहते हैं तो इसमें प्रिंट करना और भी आसान है। इसी तरीके से दोस्तों अगर आप ms word में काम कर रहे हैं और ms word की फाइल को जो है प्रिंट करना चाहते हैं तो उसको भी प्रिंट करना बहुत आसान है। हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से प्रिंट आउट कैसे निकाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से प्रिंट कैसे निकाला जाता है तो फिर इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। केवल एक ही वीडियो, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, कोई भी प्रिंट आउट निकालना हो, चाहे कोई पीडीएफ है या फिर ms word की फाइल है, Excel की फाइल है, कोई फोटो है या फिर कोई भी नोट्स वगैरह है, उसको अगर आप प्रिंट करना चाहते हो। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आपको कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से प्रिंट निकालना नहीं आता है, आपको कुछ भी जानकारी नहीं है, तो मेरे भाई बस इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। मैं हंड्रेड परसेंट की गारंटी लेता हूं, इस वीडियो को देखने के बाद आप जो है कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से प्रिंट निकालना तो सीख ही जाओगे, साथ में जो है आप मास्टर भी बन जाओगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप जरूर करिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि आप कोई भी पीडीएफ को कैसे प्रिंट कर सकते हो। यहाँ पर मैंने जो है डेस्कटॉप पर एक फोल्डर बनाया है जिसके अंदर मैंने काफी सारी फाइल रखी है, जिसके अंदर पीडीएफ है, फोटो भी है, Excel की फाइल भी है और ms word की फाइल भी है। अक्सर दोस्तों हमें पीडीएफ में नोट्स वगैरह मिल जाते हैं और उन्हें जो है हमें प्रिंट करना होता है, या फिर बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट भी होते हैं जो कि कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में पीडीएफ में जो है डाउनलोड होते हैं। कुछ तो हम लोग व्हाट्सएप से भी जो है पीडीएफ में ही डाउनलोड कर लेते हैं। तो देखिए जितना भी पीडीएफ आपके पास है, जो उसको प्रिंट करने का जो तरीका है ना वो बिल्कुल सेम रहेगा जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास एक सेवा योजना का जो प्रमाण पत्र है वो उसी को मैं प्रिंट करके आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे क्या क्या सेटिंग आपको करनी होती है। तो हम जो है इसे ओपन करेंगे, डबल क्लिक कर लेंगे, इसे ओपन हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ये खुलता है और यहाँ से आप जो है इसे मिनिमाइज भी कर सकते हो, थोड़ा छोटा दिखेगा। अब देखिए यहाँ पर पीडीएफ को प्रिंट करने के लिए, जैसे कि ये जो है श्रमिक कार्ड बनाने हेतु घोषणा पत्र है एक तरीके से, इसी तरीके से आपके पास कोई भी पीडीएफ हो सकता है। तो इसको जो प्रिंट करने के लिए है दो तरीके हैं। पहला तो तरीका यह है कि आपको जो है ये जो पीडीएफ आपने खोला है इसी के अंदर आपको एक जो प्रिंटर का आइकन मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। आप जैसे ही इस आइकन पे क्लिक करोगे तो प्रिंट करने की सेटिंग आपके सामने खुल जाएगी। अब यहाँ पर कुछ सेटिंग है जिन्हें आपको अच्छे से समझना है। वैसे मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले आपको जो है यहाँ पर क्लिक करना है और अपने प्रिंटर को सिलेक्ट करना है, जो भी आप प्रिंटर इस्तेमाल करते हैं। प्रिंटर का नाम यहाँ पर तभी आएगा जब आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के साथ प्रिंटर को कनेक्ट कर देंगे। प्रिंटर को कनेक्ट करना बहुत ही ज्यादा आसान है, बस जो प्रिंटर में से वायर आया है वो आप अपने सीपीयू के साथ कनेक्ट कर दीजिएगा।
और प्रिंटर में जहां से भी आपने पावर सप्लाई दिया है वो पावर भी ऑन कर दीजिएगा, यानी प्रिंटर भी आपका चालू रहना चाहिए। उसके बाद जो है आप जैसे ही अपने सीपीयू के साथ या फिर लैपटॉप के साथ जो है प्रिंटर को कनेक्ट करेंगे तो आपका प्रिंटर यहाँ पर शो हो जाएगा। इसके अलावा आपके अगर कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में ड्राइवर नहीं होगा ना तो भी ये यहाँ पर नहीं आएगा। तो अगर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में जो है ड्राइवर नहीं है तो ड्राइवर को कैसे इंस्टॉल करना है, मैंने बहुत पहले ही वीडियो बनाया है, ऊपर आई बटन में या फिर नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। और अगर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में ड्राइवर है तो वो ऑटोमेटिक आपका प्रिंटर उठा लेगा इस तरीके से। इसके बाद आपका जो काम है वो और भी आसान हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको कुछ चीजों को समझ लेना है। सबसे पहले तो आपको प्रॉपर्टीज पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट साइज में जो है ए फोर साइज देना है, क्योंकि ज्यादातर जो मार्केट में पेज आते हैं वो ए फोर साइज के आते हैं। तो यहाँ पर ए फोर साइज जब आप दे करके प्रिंट करोगे तो बिल्कुल अच्छे तरीके से प्रिंट होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है ओरिएंटेशन का, पोर्ट्रेट है और लैंडस्केप। अगर आप जो है अपने पेज को आड़ा में प्रिंट करना चाहते हो, चौड़ाई में, तो लैंडस्केप पे सिलेक्ट करिएगा। अगर आप पोर्ट्रेट में प्रिंट करना चाहते हो खड़े में, जैसे कि ये वाला पेज है, तो आपको पोर्ट्रेट ही रहने देना है। इसके बाद जो है टाइप पेपर में आपको जो है डिफॉल्ट यही रहने देना है, प्लेन पेपर, और क्वालिटी स्टैंडर्ड रहने देना है। अगर आप इसको कलर में प्रिंट करना चाहते हो तो कलर सेलेक्ट करिएगा, वरना अगर आप इसको ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट करना चाहते हो तो ग्रे स्केल सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद जो अगली सेटिंग है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, कॉपीज की। अगर आप ये जो पीडीएफ प्रिंट कर रहे हो इसकी कई सारी कॉपी तैयार करनी है, जैसे पांच छह, तो आप यहाँ से इसको बढ़ा सकते हो। जैसे हम पांच कॉपी मान लीजिए प्रिंट करेंगे तो हम पांच यहाँ पर लिख भी सकते हैं और ये जो बटन दिए गए हैं इनकी मदद से हम इसे बढ़ा या घटा भी सकते हैं। अब नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट प्रीव्यू का। आप चाहो तो यहाँ पर क्लिक करके पहले प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हो कि आपका पेज कैसा दिखाई देगा। यहाँ तक सेटिंग समझ में आई कि हमें क्या क्या करना है। अब जो है जैसे कि मैं इसे एक ही प्रिंट करना चाहता हूँ, ज्यादा हम प्रिंट नहीं करेंगे फिलहाल। प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करके ओके पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने सबसे पहले प्रिंट प्रीव्यू दिखाई देगा। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर प्रिंट प्रीव्यू दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आपको जो है ये सेटिंग करनी होती है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग जो मैंने आपको बता दी है। अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बस ओके पर क्लिक कर देना है, आपका ये प्रिंट निकल जाएगा। जैसे कि दोस्तों मेरे पास एक और पीडीएफ है ट्रिपल सी गाइडलाइन के नाम से, इसमें जो है कई पेज का ये पीडीएफ है, चौदह पेज का पीडीएफ है। यहाँ पर मैं आपको कुछ और चीजें बता देता हूँ। जैसे कि हमने समझा कि इसे अगर प्रिंट करना है तो हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा प्रिंट पे, ठीक है, तो प्रिंट का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। और जो दूसरा तरीका है प्रिंट करने का वो है कंट्रोल के साथ पी बटन भी दबा दोगे तो सेम जो है डायलॉग बॉक्स यहाँ पर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो चीजें मैं यहाँ पर समझा नहीं पाया था करंट पेज और पेज की, तो उसे आप जो है समझ लीजिएगा। इसके बाद जो है ऑल का मतलब यह है कि जितने भी पेज है, जैसे यहाँ पर चौदह पेज हैं तो चौदह पेज जो है प्रिंट होंगे। लेकिन अगर हमें सिर्फ और सिर्फ करंट पेज प्रिंट करना है जो खुला हुआ है तो हम करंट पेज पर क्लिक करेंगे तो केवल यही जो है पेज प्रिंट होगा, बाकी सब नहीं प्रिंट होंगे। इसके अलावा आप खुद से जो है तय कर सकते हो कि हमें यहाँ से लेकर के यहाँ तक के पेज को प्रिंट करना है। इसके लिए जो है हम पेज पर क्लिक करेंगे, जहाँ से जहाँ तक आपको पेज को प्रिंट करना है वो आप यहाँ पर देंगे। जैसे मैं यहाँ पर जो है दो से लेकर के, देखिए दूसरा पेज यहाँ पर प्रीव्यू में खुल गया है, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर जो है हम तीसरा भी प्रिंट करेंगे, फिर कॉमा लगाएंगे, फिर जो है यहाँ पर चौथा प्रिंट करेंगे। तो इस तरीके से कॉमा लगा लगा करके आप कस्टम पेज भी प्रिंट कर सकते हो। पहले दूसरा पेज प्रिंट होगा, फिर तीसरा, फिर चौथा, और उसके बाद प्रिंट नहीं होगा। जैसे ही आप ओके पर क्लिक कर दो तो आप अपने प्रिंटर में जब पेज लगाए रहोगे तो प्रिंट हो जाएगा ऑटोमेटिक, उसमें अब आपको कुछ नहीं करना है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके पास कुछ इस तरीके से फोटो है जिसमें जो है इस तरीके से लिखा भी हुआ है और इमेज भी बना है और आप जो है इसे प्रिंट करना चाहते हो तो कैसे प्रिंट करोगे, या फिर आपके पास कोई इस तरीके से फोटो आपने डाउनलोड की है और इसे प्रिंट करना है तो आप कैसे प्रिंट करोगे। तो देखिए जो भी फोटो है, जहां पर भी आपने फोटो को रखा है, बस आप उस पर डबल क्लिक करके ओपन करिए और यहाँ पर आपको जो है थ्री बिंदी का ये जो सिंबल दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसकी शॉर्टकट की भी बताई गई है कंट्रोल प्लस पी। तो आप इस पर भी क्लिक कर सकते हो या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस पी बटन भी दबा दोगे तो भी ये आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर प्रिंट का डायलॉग बॉक्स आ गया है। अब यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है, यहाँ पर आपको अपने प्रिंटर को सिलेक्ट करना होता है और यहाँ पर बताना है ओरिएंटेशन कि आप लैंडस्केप में यानी आड़े में इसको प्रिंट करना चाहते हो या फिर खड़े में। खड़े में प्रिंट करना हो तो इस तरीके से आएगा और आड़े में प्रिंट करना हो तो इस तरीके से आएगा। जिस तरीके से आपका पेज है उस तरीके से आपको यहाँ पर ओरिएंटेशन बताना होता है। कितनी कॉपी आप इसकी प्रिंट करना चाहते हो, दो तीन चार, वो आप यहाँ से बता सकते हो। ए फोर साइज आपको बिल्कुल देना है क्योंकि ज्यादातर मार्केट में जो है ए फोर साइज के पेपर ही आते हैं। बाकी अगर आपके पास कोई दूसरा साइज का पेपर है तो आप वो दे सकते हो। इसके बाद पेपर टाइप में प्लेन ही रहने देना है और नीचे की साइड में आना है। मार्जिन आपसे पूछा गया है तो मार्जिन आप नॉर्मल ही रहने दीजिएगा। अब यहाँ पर आपको मोड सेटिंग पे क्लिक करना है। मोड सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कलर का भी ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि अगर आप इसको कलर में प्रिंट करना चाहते हो तो कलर पे सिलेक्ट कर रहने देंगे, वरना अगर आप इसको ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट करना चाहते हो तो मोनोक्रोम सेलेक्ट कर देंगे और इसके बाद ओके कर देंगे। तो जब आप प्रिंट करोगे तो ब्लैक एंड व्हाइट में प्रिंट होगा। इसके बाद अब आपको कुछ नहीं करना है, बस प्रिंट पे क्लिक कर दोगे, ये फोटो जो है आपकी प्रिंट हो जाएगी। इसके बाद का कोई काम नहीं है, प्रिंटर अपने आप उठा लेगा। इसी तरीके से दोस्तों अगर आपके पास जो है Excel की फाइल है, अगर आप Excel में काम कर रहे हैं और इस फाइल को प्रिंट करना चाहते हैं तो इसमें प्रिंट करना और भी आसान है। बस यहाँ पर आप ऑफिस बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप जो है प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो सारी सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा और आप चाहो तो पहले प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करके प्रिंट प्रीव्यू भी देख सकते हो। तो हम डायरेक्ट यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है प्रिंट का डायलॉग बॉक्स आएगा और जो चीजें मैंने आपको बताई है, प्रिंटर सेलेक्ट करना है, प्रॉपर्टीज पे जाना है, यहाँ से जो है ए फोर साइज सेलेक्ट करना है, लैंडस्केप या पोर्ट्रेट, कलर या ग्रे स्केल, ये चीजें सेलेक्ट करते हुए आपको आगे बढ़ना है। कॉपी की संख्या देना चाहो तो दे सकते हो, ओके पर क्लिक करना है और इसके बाद जो है अब आपको कुछ नहीं करना है, बस ओके पर क्लिक करना है और इसके बाद ये प्रिंट हो जाएगा। आप चाहो तो पहले प्रीव्यू भी देख सकते हो, प्रीव्यू में आपको ये कैसा दिखाई देगा। प्रीव्यू के अंदर भी आपको यहाँ पर प्रिंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप डायरेक्ट इस पर क्लिक करके भी डायरेक्ट इसको यहीं से जो है प्रिंट भी कर सकते हो। इसी तरीके से दोस्तों अगर आप एम एस वर्ड में काम कर रहे हैं और एम एस वर्ड की फाइल को जो है प्रिंट करना चाहते हैं तो उसको भी प्रिंट करना बहुत आसान है। बस आप एम एस वर्ड की फाइल को ओपन कर लीजिए, जो कुछ भी आपने बनाया है उसको बनाने के बाद आप क्या काम करिए, उसको थोड़ा बहुत एडजस्ट करना हो तो कर सकते हो। जैसे पेज लेआउट पे क्लिक करके सबसे पहले तो आप मार्जिन को नैरो कर लीजिएगा, इससे ये फायदा होगा कि ज्यादा आपका पेज छूटेगा नहीं। दूसरा आपको यहाँ से बता देना है पोर्ट्रेट करना है या लैंडस्केप करना है, और यहाँ से आपको जो है ए फोर साइज सेलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद जो है अब सेम वही काम करना है, ऑफिस बटन पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। आप चाहो तो प्रिंट प्रीव्यू भी देख सकते हो। जब आप प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका प्रिंट प्रीव्यू दिखाई देगा कि प्रिंट होने के बाद ये डॉक्यूमेंट आपका कैसा लगेगा। और प्रिंट प्रीव्यू खोलने के बाद आप डायरेक्ट जो है यहाँ से प्रिंट कमांड भी दे सकते हो, और चाहो तो इसको क्लोज करके दोबारा से इस पे ऑफिस बटन पे क्लिक करके प्रिंट पे क्लिक करके यहाँ से जो है मैनुअली डायरेक्शन दे करके, जैसे मैं यहाँ से प्रिंटर दे देता हूँ, प्रॉपर्टीज पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से ए फोर साइज सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से जो है हम ग्रे स्केल और यहाँ से ओके कर देंगे और यहाँ से जो है ओके पर क्लिक कर देंगे तो ये प्रिंट हो जाएगा। और एम एस वर्ड में भी अगर आपने एक से ज्यादा पेज बनाए हैं तो आप करंट पेज को प्रिंट करना चाहते हैं या फिर पेज नंबर की संख्या को दे करके भी यहाँ पर प्रिंट कर सकते हो। पेज नंबर की संख्या कैसे देनी है नीचे बताया गया है कि आपको जो भी पेज प्रिंट करना है उसको लिखने के बाद कॉमा लगाइए, फिर अगले पेज की संख्या लिखिए। तो इस तरीके से पेज यहाँ पर जो है कस्टम पेज भी आप दे करके प्रिंट निकाल सकते हो। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो भी प्रिंट करने का तरीका बताया है ये आप कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से दोनों से जो है सेम कर सकते हो। और जो जो सेटिंग मैंने आपको बताई है, अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा है, अच्छे तरीके से देखा है, तो मुझे पूरा भरोसा है कि आपको जो है कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से प्रिंट कैसे निकाला जाता है ये अच्छे तरीके से आ गया होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको थोड़ी सी भी कंफ्यूजन रह गई है, आपको कोई भी चीज समझ न आई हो, या फिर अगर आप किसी और भी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो के अंदर बस इतनी ही जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों का भी फायदा हो सके। चैनल पे अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, अगर आप सब्सक्राइब कर लोगे तो ही आप हमारी नई नई वीडियोस देख पाओगे। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।